This video is brought to you by Pakistan's first cashback app, Savyour. Savyour offers up to 25% cashback on online stores ranging from food, grocery, makeup, fashion, electronics and much more. यानी अब आप Savyour के जरिए ऑनलाइन शॉपिंग पर ना सिर्फ डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं बल्कि शॉपिंग करने पर लिटरली पैसे कमा सकते हैं। यानी समझने के लिए फर्ज करें कि अगर आपने Savyour ऐप के जरिए थाउजेंड रुपीज की परचेज की है and the cashback for that particular purchase is up to 25%, तो उस ऑर्डर के लिए टू फिफ्टी रुपीज आपके Savyour वॉलेट में आ जाएंगे जिसे आप बासानी अपने बैंक में ट्रांसफर करा सकते हैं। Apart from this, you can also earn 500 rupees just for bringing a friend to Savyour through your unique referral link. और सिर्फ यही नहीं बल्कि Savyour के जरिए आपकी पहली थाउजेंड रुपीज की शॉपिंग पर भी आपको 500 रुपीज एज अ गिफ्ट मिलेंगे। So find my referral link in the description and sign up on Savyour now to start earning today. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरी तरफ से आप सभी को Ramzan Mubarak. वैसे तो Ramzan के टॉपिक पर मैं पिछले साल वीडियो बना चुका हूं और इस बार मेरा प्लान किसी और टॉपिक पर वीडियो बनाना था, लेकिन आप में से काफियों की पुरजोर फरमाइश के तहत आज की वीडियो एक बार फिर Ramzan ही पर सही। इस गुफ्तगू के आगाज का सोचा तो मेरे दिमाग में वो दौर आया जब मोबाइल और इंटरनेट नहीं था और घर घर की छतों पर लोग बाकायदा चांद ढूंढने जाते थे और फिर चांद नजर आने की खुशी भी एक अलग ही खुशी थी।
अबे तू यहाँ क्या कर रहा है?
क्यों अब्बा क्या हो गया?
अबे Ramzan का चांद तो कब का नजर आ गया, तू अभी तक बंद नहीं हुआ?
अब्बा कुछ तो शर्म करो, अपनी औलाद को इबलीस कह रहे हो।
अबे इबलीस तो कुछ भी नहीं है तेरे सामने, बल्कि मैं तो कहता हूँ इबलीस को तेरे वसवसे आते होंगे। <laughs>
क्या ना अब्बा सारा वक्त तंज करते रहते हो।
अच्छा चल फिर उठ और वुजू कर, चल मेरे साथ तरावी पे, शाबाश।
जी अब्बा आप जाए मैं आ जाता हूँ पैदल।
वैसे खुदा ही तुझे हिदायत करे।
शबनम, ओ शबनम, चलो उठ मेरे साथ सहरी का इंतजाम में मदद कर, मेरे अंदर बिल्कुल भी हिम्मत नहीं अकेले काम करने की। आ जा चल।
जी अम्मी उठ रही हूँ।
ये दबीर इतना नालायक लड़का है, इसे एक हफ्ते से कह रही हूँ Ramzan के लिए सौदा ला दे, अभी तक नहीं लाया ये।
अरे अम्मी आप दबीर को छोड़े, मैं Savyour ऐप से मंगवा देती हूँ आपको ग्रोसरीज। इसी बहाने कैशबैक से मेरी पॉकेट मनी भी आ जाएगी, वरना आपको पता ईदी तो इस बार भी जमा होनी नहीं है। मामू इतने कंजूस हैं, अभी तक सौ रुपए देते हैं।
हाँ बस ठीक है, इसी बहाने कुछ बचत ही हो जाएगी, वरना ये दबीर कमबख्त तो इतना करप्ट है, बचत तो दूर की बात, ये खुद ही पैसे शार्ट कर लेता है बीच में।
अम्मी बल्कि मैं तो कहती हूँ अब्बा की दिलबर इलेक्ट्रॉनिक्स को भी छोड़ें, आप इलेक्ट्रॉनिक्स भी Savyour से ही मंगवाया करें।
वैसे शबनम तू भी कोई कम कारोबारी नहीं है।
<laughs> अम्मा अच्छा है ना, कुछ कमाई मेरी भी होने दे।
हाँ ठीक है ठीक है, चला बुट, ज्यादा बातें ना कर, सहरी में हाथ बटा मेरे साथ।
हाँ हाँ पढ़ता हूँ नमाज जानू। क्या मतलब ईद के बाद बात होगी? तुम कोई शैतान हो जो Ramzan में बंद हो जाओगी?
दबीर क्या कर रहा है, किससे बात कर रहा है इस पैर?
जी अम्मी। वो अम्मा मौलवी साहब से बात कर रहा हूँ, वो दीन के मसाइल समझा रहे थे, Ramzan है ना। <laughs>
सब समझती हूँ तेरी हरकतें, अभी जाओ दही और पराठे लेकर के आ, वक्त कम है तुझे तो मैं बाद में देखती हूँ फुर्सत से।
जी अम्मी। अबे मर गए।
अरे ये क्या सेरी में बस अंडा ही है?
आय हाय बिस्मिल्लाह करके खा, ये भी बहुत है, शैतानियत ना कर।
अरे बड़ी भी कुछ तो रहम करो।
अरे बनती है बनती है, लस्सी बन जाती है अभी, सब्र करो, ये तो खा लो पहले। शबनम वो फ्रिज में मलाई पड़ी है, वो ला कर दे अपने अब्बा को।
जी अच्छा।
और बेटा ये चाय भी गर्म कर दे। यार ये शुरू में ना रखा करो, चाय ठंडी हो जाती है, तुम लोगों को कितनी बार समझा है। और ले आ भाई जल्दी ले आ लस्सी।
अम्मी बर्फ नहीं रखी?
ये तो मुझसे पूछ रही है, शर्म तो नहीं आती ना तुझे? रखी किसी ने कल बर्फ?
अबे ऐसी ले यार लस्सी, क्या हो गया?
अरे ये क्या, मैंने तो अभी पानी नहीं पिया।
अबे कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, जा जा पी, मुझे भी ला कर दे पानी।
पर अब्बा सायरन बज रहे, टाइम खत्म हो गया सीरी का।
अबे कुछ नहीं होता है, हमारे मस्जिद के मौलवी साहब जल्दी कुग्गू बजा देते हैं। तू पी पी आराम से पी, साथ में खा भी ले, कुछ नहीं होता। ये अच्छा खुद सेरी कर लो तो सबको रोक दो, खा खा आराम से खा।
शर्म तो नहीं आती ना आपको?
अबे अब क्या कर दिया? अबे कुछ अरसे शैतानी चरखे को साइड में रख दे और कुछ खुदा को भी याद कर लियो। उठ और फजर की नमाज पढ़, देर हो रही है।
जी अब्बा उठ रहा हूँ।
हाँ उठ जा बस, देर ना कर।
अब्बा मैंने तो पेश ही नहीं किया, अब तो अजान भी हो गई, अब क्या करूँ?
तो इसमें क्या बात है, खैर अब कर ले।
अब्बा कभी कभी वैसे मैं सोचता हूँ आप कैसे मौलवी हो।
अबे ठीक तो कह रहा हूँ, तूने कौन सा पेस्ट को अलग में उतार दे?
पता नहीं अब्बा, मैंने तो सुना है पेस्ट करने से रोजा टूट जाता है।
हाँ तो फिर मारता रही हो सारा दिन मुंह से जहरीले बपके, बस मुझसे दूर रही हो। इस दबीर नालायक को कह दे उठ जाए, नहीं तो रोजे में गजब हो जाएगा मुझसे। जोहर का वक्त भी कजा होने को है अब तो। इसे उठा, नमाज पढ़े और बाहर से इफ्तार का सामान लेकर आए वक्त पे, वरना बाद में तू मेरे सर पे डंडे मारेगी, सामान नहीं आया, तेरी औलाद ऐसी है वगैरह।
अरे उसे तो रोजा लगा पड़ा, कोई असर नहीं है उस पर। लगता है सुबह देर तक इबादत करता रहा इसीलिए लेट सोया है।
अबे वैसे बहुत बोली है तू कसम से, इबादत विबादत कोई नहीं कर रहा था। सेहरी के बाद ये सुबह तक मोबाइल इस्तेमाल करता रहा है, सुबह आठ बजे भी ऑनलाइन था ये व्हाट्सएप पर।
अच्छा वैसे तू क्या कर रहा था व्हाट्सएप पर सुबह आठ बजे?
अरे बड़ी भी तू या तो शोहर संभाल ले, अपना बेटा संभाल ले, अभी इफ्तार में बहुत टाइम है, मेरा रोजा खराब ना कर।
दबीर, ओ दबीर मेरा बच्चा उठ जा, ये ले पानी पी ले।
इफ्तार का टाइम हो गया?
अरे बेटा तेरा इफ्तार से क्या ताल्लुक? जोहर और असर की नमाजें तो तूने पढ़ी नहीं, फजर का मुझे पता नहीं, क्या जरूरत है इस फाके की?
अम्मा बहुत रोजा लग रहा है, सर में दर्द है।
ड्रामे बंद कर और उठ के नमाज पढ़ गुनहगार।
अच्छा ना अम्मा उठ रहा हूँ।
इसके बाद अगर तू सोता नजर आया ना तो तुझे तेरे बिस्तर समेत घर से बाहर कर दूंगी।
अच्छा अच्छा। अबे यार अभी तो तीन घंटे पड़े हैं, मेरा तो प्यास से ही विसाल हो जाना है। हम्म। शैतान के बच्चे कहीं और जाके नहीं ठूस सकता। यार भाई जूस तो आज कुछ ज्यादा ही लजीज है।
मजा आ गया। पिल्ले कतूड़ा तू नहीं बचेगा आज। अच्छा अच्छा सॉरी सॉरी, आज तू मेरे हाथों नहीं बचेगा। सॉरी भाई सॉरी, छोड़ दो, सॉरी भाई।
दबीर।
जी अम्मी।
क्या शोर मचा रखा है?
अम्मी अपने छोटे इबलीस को संभाल लें, मेरे सामने खूब बेशर्मी से ठूसा ठासी कर रहा है।
अपनी उम्र देखो और उसकी उम्र देखो, कुछ शर्म करो तुम।
हाँ उसे कुछ ना कहना आप बस।
बहस मत करो, चुप करो और जाकर इफ्तार का सामान लेकर आओ। तुम लोगों ने तो बस मुझे ही परेशान करना होता है, कुछ एहसास कर लो, सुबह से लगी हूँ अकेले। अरे ये क्या कर रहे हो? रोजा तोड़ दिया।
अम्मा याद ही नहीं रहा, अब क्या करूं?
जहन्नुम की तैयारी।
वैसे रोजे की हालत में सही तब तो उन लोगों पे चढ़ती है जो Facebook पर ठंडे पानी के ग्लास की तस्वीरें शेयर कर देते हैं। एक तो पहले ही प्यास से रग रग खुश्क हुई पड़ी हो, ऊपर से ऐसी पोस्ट सामने आ जाए, कुछ तो रहम करो। बाय the way सही काम चोरी तो ऑफिसेज में होती है ramzan के दिनों में। यार क्या नहीं क्या बात है, आज ऑफिस बड़ा खाली है, किधर है सारे?
इधर ही है।
साजिद कहाँ है?
साजिद यही है, टेबल के नीचे सो रहा है, कैमरे से छुप कर।
<laughs> वाकई? और शोएब किधर है?
वो स्टोर रूम में सो रहा है।
कमाल है यार। और मुनीब?
वो ट्रेन स्टेशन गया है।
क्यों, खैरियत?
उसका रोजा नहीं था, स्टेशन पे मुसाफिर होते हैं, मुसाफिरों का भी रोजा नहीं होता, तो वहाँ खाना खाने गया है।
बड़ा तेज है यार, यानी आज तो कोई काम शाम नहीं कर रहा, लेकिन तू बड़ा काम कर रहा है, कमाल है, क्या चक्कर है?
अबे काम नहीं कर रहा, मूवी देख रहा हूँ, अब मुझे डिस्टर्ब ना कर।
<laughs> इस मुल्क का अल्लाह ही हाफिज है।
क्या है बे?
<laughs> ब्रो लगता है रोजा लग रहा है।
अबे दिमाग ना खाए यार।
अच्छा सुन, इस वीकेंड अफ्तार का सीन है बाहर और तू आ रहा है, all you can eat buffet है।
अबे भाई पैसे नहीं है, घर में अम्मा अब्बा का माशाल्लाह लगा है, मैं नहीं आ रहा।
अबे यार गरीबा ने रोजे रखे दिन लंबे हो गए ने।
क्या?
अच्छा छोड़, तू ये बता घर का सौदा वौदा लेना है आजकल में?
हाँ क्यों?
और अम्मी और सिस्टर ने शॉपिंग भी करनी है ईद की।
हाँ हाँ क्यों पूछ रहा है?
तू एक काम कर, मैं तुझे सेवियर ऐप का रेफरल लिंक भेज रहा हूँ, जो भी शॉपिंग है इस ऐप से कर, भले खाने पीने के आइटम्स हो, ग्रोसरी हो, कपड़े हो, कोई भी ब्रांड हो, या इवन सिस्टर की कॉस्मेटिक्स खरीदनी हो, सब इससे खरीद। जितने का भी ऑर्डर बनेगा ना उसका अप टू 25% कैशबैक तेरे सेवियर वॉलेट में आ जाएगा। वो पैसे अपने सेवियर वॉलेट से बैंक में ट्रांसफर करा लेना और साथ में पहली हजार रुपए की परचेज पे तुझे पांच सौ रुपए फ्री मिलेंगे।
अबे बस कर दे, टोपी पहना आ रहा है ना।
अबे क्या यार, बंदा गरीब हो, बंदे की सोच ना गरीब हो। अबे सच कह रहा हूँ यार, अच्छी कमाई हो जाएगी।
अच्छा बस ठीक है, फिर मैं बनाता हूँ पैसे। लेकिन अगर इस बार पिछली बार की तरह अगर तूने प्लान कैंसिल किया ना तो इन्हीं पैसों से तेरे लिए जहर खरीद के लाऊंगा।
<laughs> डन है ब्रो, डन है। वैसे हॉस्टल की अफ्तारी के भी अपने ही शुगल है।
हाँ यार कितना टाइम रह गया देखो जरा।
ओ बस यार होण लगी अजान, थोड़ा जिहा सबर नाल बह जा, दवा पढ़ लो दवा।
ओए दुआ होता है, दवा नहीं होता।
ओ गाजू माता तू चुप कर।
यार ये बाथरूम की बाल्टी यहाँ क्या कर रही है, इसे हटाओ यहाँ से, अफ्तारी करनी है।
<laughs> ओ साले इस बाल्टी में शरबत है।
सुनो जरा, हो गया हो गया हो गया, बिस्मिल्लाह
आ रही है, हो गया हो गया, सायरन हो गया, शुरू करो।
तो यार ये जिसने पैसे नहीं ना दिए वो चार से ज्यादा पकौड़े ना खाए।
ओए इंसान मन।
<laughs> ओ यार मजाक कर रहा हूँ, खाओ खाओ नाफे, मैं तो मजाक करता हूँ ना आपके साथ, कोई बात नहीं आपने अगर पैसे नहीं दिए।
जैन चुप कर जा यार, चुप करके खा।
ओ यार ये शरबत तो वाह ही फिक्का है, ये तो पीने ही नहीं हो रहा।
वही मैंने बनाया है, बोतल एक ही है और पंद्रह दिन चलानी है।
भाई कुछ खा ले यार।
चुप कर जा जैन, चुप कर जा यार।
ओ भाई खा नहीं रहा यार, वो खा ले भाई।
यार तुझे पता तो है उसका लेट खुलता है रोजा।
ओ यार तू बताना था ना, मैं तो सारे पकोड़े ही खा गया <laughs> और चाट भी खत्म हो गई है।
ये तो जब खा रहे थे तब सोचना था ना तुमने, महफिल में बाकी भाइयों का भी ख्याल रखा कर। खैर अब टेंशन नहीं लो, रखी हुई है बासित ने, उसकी अलग प्लेट रखी हुई है।
ओ चलो कोई नहीं यार, कोई नहीं कोई नहीं, नेवर माइंड। आ जाओ भाई नमाज पढ़ने, आजा शहरम, ये बाद में खा लिया, आजा नमाज पढ़।
आ रहा हूँ आ रहा हूँ।
वो सुट्टा पार्टी को भी बुला ले।
दबीर कलीद है, कुछ अपने हुलिये की डेंटिंग पेंटिंग ही करवा ले, मुझसे पैसे ले और नाई के पास जा।
हजार रुपए दे दे।
इस बात के?
वो नाई ईदी मांगता है ना।
तू उसका ताया लगता है, उसे बोल अपनी उम्र देख और शर्म कराए। मैं जा रही हूँ शबनम के साथ इसको मेहंदी लगवाने और अपना दुपट्टा लेने। खाना खा लेना, मुझे देर हो जाएगी।
बड़ी भी ऐसा कर, मेरे लिए दो बिरयानी और नाड़े लेती आई हो। पिछली ईद भी मैंने गुलाबी नाड़े में गुजारी थी।
उठो, तुम भी साथ चल रहे हो, जान ना छुड़ाओ।
वो अड़ गए।
Ramzan से रिलेटेड वो सारे कॉमन पॉइंट्स जो आपको इस वीडियो में नहीं नजर आए, होपफुली मेरी Ramzan की पिछली वीडियो में मिल जाएंगे। अगर आप फाइनेंशियली मेरे शो को सपोर्ट करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में Patreon का लिंक भी दिया हुआ है और Savyour ऐप का लिंक भी है, यानी मेरे यूनिक लिंक से Savyour ऐप डाउनलोड करने पर I get paid and that will definitely help me run this show. आज के लिए इजाजत दें, कमी बेशी माफ करना। अल्लाह हाफिज।